पंडित मोटे राम जी शास्त्री को कौन नहीं जानता, आप अधिकारियों का रूख देखकर काम करते हैं। फदेशी आंदोलने के दिनों में अपने उस आंदोलन का खूब विरोध किया था। फवराज्य आंदोलन के दिनों में भी अपने अधिकारियों से राजभक्ती की सनद हासिल की थी। मगर जब इतनी उच्छल कूट पर उनकी तक्दीर की मीठी नींग न तूटी और अध्यापन कार्य से पिल न छूटा, तो अंध में अपनी एक नई तक्बीर सोची। घर जाकर धर्मपतनी जी से बोले, इन बूरी तोतों को रटाते रटाते मेरी साफल मिला जो और आगे कुछ मिलने की आशा करूं। धर्मपतनी चिंतित होकर कहा, भोजनु कभी तो कोई सहारा चाहिए। मोटे राम तुम्हें जब देखो, पेठी की फ्रिक पड़ी रहती है। कोई सविरला ही दिन जाता होगा की निमंत्रन न मिलते हो, और चाहे कोई पर मैं परोसाल ये बिना नहीं आता हूँ। आज ही सब यजमान मरे जाते है, मगर जन्म भर पेठी जिल्या तो क्या किया। संसार का कुछ सुक भी तो भोगन चाहिए। मैंने वैद्य बनने का निश्चय किया है। फ्री ने आश्चर्य से कहा, वैद्य बनोगे, कुछ व विशगाचार्य बड़ा लूनगा, कौन पूछने आता है, तुम विशगाचार्य हो या नहीं। किसी को क्या गरच पड़ी है जो मेरी परिक्षा लेता फिरे। एक मोटा सा साइन बोर्ड बनवा लूनगा। उस पर शब्द लिखे होगे, यहां स्त्री पुरुशों के ग ग्यापन दूंगा और नोटिस बटवाऊंगा। उसमें लंका, मदरास, रंगून, कराची आधी दूरस्त स्थानों के सजजनों की चिटिथियां दर्ज की जाएंगी। ये मेरे चिकित्सा कोशल के साक्षी होगे जनता को क्या परी है कि वह इस बात का पता लगाती फिरे कि उन स्थानों में इन नामों के मनुश्य रहते भी है या नहीं फिर देखो वैद्य की कैसी चलती है। के यश मिलता है पाच रोग्यों में एक दी अच्छा हो गया तो उसका यश मुझे अवश्य ही मिलेगा। छेश-चार जो मर गए वे मेरी निंदा करने थोड़े ही आवेगे। मैंने बहुत विचार करके देख लिया इससे अच्छा कोई काम नहीं है। लेख लिखना मुझे आता ही है। कवित बना ही लेता हूँ। पत्रों में आयूरवेद महत्व पर दो-चार लेख लिख दूँँगा। उनमें जहां तहां दो-चार कवित भी जोड़ दूँँगा और लिखूगा भी जरा चटपटी भाशा में। फिर देखो कितने उल्लू फस्ते है यह न समझो कि मैं इतने दिनों केवल बोयत होते ही रिटाता रहा हूँ। मैं नगर के सफल वैद्यों की चालों का अवलोकन करता रहा हूँ और इतने दिनों के बाद मुझे उनकी सफलता के मूल मंत्र का ज्यान हुआ है। इश्वर ने चाहा तो एक दिन तुम सिर से पाओं तक सोने से लदी होगी। स्त्री ने अपने मनोल लास को दबाते हुए कहा, मैं इस उम्र में भला क्या गहने पहनूंगी, न अब वहा बिलाशा ही है, पर ये तो बताओं की तुम्हें दवाएं बनानी भी तो नहीं आती, कैसे बनाओगे, रस कैसे बनेगे, दवाओ को पहचानते भी तो नहीं हो। मोटे, प्रिये, तुम वास्तव में बड़ी मूर्ख हो। अरे वैद्यों के लिए इन बातों में से एक भी आवश्यक्ता नहीं, वैद्य की चुट्की की राख ही रस है, भस्म है, रसायन है, बस आवश्यक्ता है कुछ ठाट बाट की। एक बड़ा सा कमरा चाहिए उसमें एक दरी हो, ताकों पर दस-पांच शीशिया बोतल हो। इसके सिवा और कोई चीज दरकार नहीं, और सब कुछ बुद्धिया आप ही आप कर लेती है। मेरे साहित्य मिश्रित लेखों का बड़ा प्रभाव पड़ेगा, तुम देख लेना। अलनकारों का मुझे कितना ज् आज इस भुमंदल पर मुझे ऐसा कोई नहीं दिखता जो अलनकारों के विशय में मुझसे पेश पा सके। आखिर इतने दिनों भास तो नहीं खो दी है। तस-पाचा आदमी तो कवी चर्चा के नाते ही मेरे यहां आया जाया करेगे। पस, वही मेरे दल्लाह होगे। उन द्यार्ती भी तुम्हारे हाथ से न जाये। न इधर के रहोने उधर के तुम्हारे भाग्य में तो लड़के पढ़ाना लिखा है और चारों और से थोकर खाकर फिर तुम्हें वीतोते रटाने पदेगे। मोटे, तुम्हें मेरी योगता पर विश्वास क्यों नहीं आता 3. इसलिए कि तुम वहां भी धूर्ता करोगे। मैं तुम्हारी धूर्ता से चिरती हूँ। तुम जो कुछ नहीं हो और नहीं हो सकते, वह क्यों बनना चाहते हो। तुम लीडर न बन सके, न बन सके, सिर्पटकर रह गए। तुम्हारी धूर्ता ही फली भूत होती है और इसी से मुझे चिर है। मैं चाहती हूँ कि तुम भले आदमी बन कर रहो। निश्क पर जीवन व्यतीत करो। मगर तुम मेरी बात कब सुनते हो। मोटे, आखिर मेरा नायका ज्यान कब काम आवेगा। 3. किसी रईस की मुसाहिबी क्यों नहीं कर लेते। जहां दो चार सुन्दर कवित सुना दोगे। वो खुश हो जाएगा और कुछ न कुछ देही मारेगा। वैद्यक का धूंद क्यों रचते हो। मोटे, मुझे ऐसे ऐसे गुर मालूम है जो वैद्यों के बाप दादों को भी न मालूम होगे। और सभी वैद्य एक-एक, दो-दो रूपे पर मारे-मारे फिरते हैं, मैं अपनी फीस पांच रूपे रिख होगा, उस पर सवारी का किराया लग। लोग यही समझेगे कि यह कोई बड़े वैद्य हैं नहीं तो इतनी फीस क्यों होती। फ्त्री को अपकी कुछ विश्वास आया बोली, इतनी देर में तुमने एक बात मतलब की कही है। प्रक्रती को भली भाती पहचान न लूँ, उसकी दवा नहीं कर सकता। पोलो, कैसी रहेगी? फ्त्री की बाचे खिल गई, बोली, अब मैं तुम्हें मान गई, अवश्य चलेगी तुम्हारी वैद्य की, अब मुझे कोई संदेह नहीं रहा। मगर गरीबों के साथ यह मंत न चलाना नहीं तो धोखा खाऊगे। टू साल भर गुजर गया। विशगाचार्य पंडित मोटे राम जी शास्त्री की लखनव में भूम मच गई। अलनकारों का ज्यान तो उन्हें था ही, कुछ का बजा भी लेते थे। उस पर गुप्त रोगों के विशेश अग्य, रसिकों के भाग्य जाग्रें। पंडित जी उन्हें कविट सुनाते, हसाते और बलकारक औशधियां खिलाते और वह रईसों में, जिन्हें पुष्टिकारक औशधियों की विशेश चाह रहती है, उनकी तारीफों के पुल बांधते। साल ही भर में वैद्यची का वहरंग जमा, कि बायद वशायदम बुप्त रोगों के चिकित्सक लखनों में एक मात वही थे। बुप्त रूप से चिकित्सा भी करते। विलासिनी विध्वारानियों और शौकी नदूर दर्शी रईसों में आपकी खूप पूजा होने पासको में बिरहल की रानी भी थी। प्राजा साहब का स्वर्ग्वास हो चुका था। रानी साहिबा न जाने किस जीन रोग से ग्रस्त थी। पंडित जी उनके यहार दिन में पांच-पाचव बार जाते। प्रानी साहिबा उन्हें एक शन के लिए भी देर हो जाती तो ब बंदनाया करते थे। कई मित्रों को रानी साहिबा के दर्बार में नौकर रखा दिया। रानी साहिबा भला अपने मसीहा की बात कैसी टालती। मगर चर्खे जफाकार और ही शैयंट रच रहा था। एक दिन पंडित जी रानी साहिबा की गोरी-गोरी कलाई पर एक हाथ र कि गती की परिक्षा कर रहे थी कि इतने में कई आदमी सोटलिये हुए कमरे में घुसाय और पंडित जी पर तूट पड़े। रानी भाग कर दूसरे कमरे की शरन ली और किवार बंद कर लिये। पंडित जी पर बेभाग पढ़ने लगे। यो तो पंडित जी भी दमखम के आदमी थे, एक गुपती सिंदेव साथ रखते थे। पर जब धोखे में कई आदमियों ने धर दबाया तो क्या करते। तभी इसका पैकर पकरते कभी उसका। हाई हाई का शब मूम से निकल रहा था पर उन बेरहमों को उन पर जरा भी दया न आती थी। एक आदम ने एक जमा कर कहा, इस दुष्ट की नाग काट लो। दूसरा बोला, इसके मूम में कलिक और चूना लगा कर छोड़ दो। तीसरा प्योवैद्यजी महराज, बोलो क्या मंजूर है, नाग कटवाओगे या मूम में कालिक लगवाओगे। पंडित, भूल कर भी नहीं सरकार, हाई म मर गया, तूसरा, आज ही लखनव से रिफरेट हो जाओ नहीं तो बुरा होगा। पंडित, सरकार मैं आज ही चला जाओगा। चनेव की शपत खाकर कहता हूँ, आप यहां मेरी सूरत न देखेगे। तीसरा, अच्छा भाई, सब कोई इसे पांच-पाचल आते लगा कर छो पंडित, अरे सरकार, मर जाओगा, दया करो चौथा, तुम जैसे पाखंडियों का मर जाना ही अच्छा है। कि प्रातर काल से पहले भाग खड़े होना, नहीं तो और ही इलाज किया जाएगा। तीन मोटे राम जी लंगडाते, कराहते, लकडी टिकते घर में गए और धम से गिर पड़े, चार पाई पर गिर पड़े। स्त्री ने घबरा कर पूछा, कैसा जी है? अरे तुम्हारा क् कैसा हो गया? मोटे, हाई भगवान, मर गया। स्त्री कहां दर्ध है? इसी मारे कहती थी, बहुत रबड़ी न खाऊं। लवन भसकर ले आउन। मोटे, हाई, दुष्टों ने मार डाला। उसी चांदालिनी के कारण मेरी दुर्गती हुई। मार्ते मार्ते सबों ने भुर मोटे, हाई, हाई, प्रांड, तुझे भी इसी दम कोसने की सूझी। मेरा तो बुरा हाल है और तु कोस रही है। किसी से कह दे, ठेला वेला लावे, रतो रात लखन उसे भाग जाना है। नहीं तो सबेरे प्रांड न बचेगे। त्री, नहीं, अभी तुम्हारा पेट न भूलोगे। रानी कहा थी कि तुम पित्ते रहे और उसने तुम्हारी रक्षा न की। पंडित, हाई, हाई वर्चुरेल तो भाग गई। उसी के कारण, क्या जानता था कि ये हाल होगा, नहीं ता उसकी चिकित्सा ही क्यूं करता। 3. हो तुम तकदीर के खोटे, कैसी व्यद्य की चल गई थी, मगर तुम्हारी कर्तूतों ने सत्यनाश मार दिया, आखेर फिर वही पहनी करना पड़ी, हो तकदीर के खोटे, प्रातकाल मोटेराम जी के द्वार पर थेला खड़ा था और उस पर असबाब लग रहा था, मित